अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं TheDebate, चक्रव्यूह का अंतिम द्वार, सातवां द्वार। तेरह सीटें और सड़सठ यानी 67 सीट्स पर UTTAR PRADESH में चुनाव हो चुका है। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH का चुनाव अब तक के इतिहास के सबसे शानदार चुनावों में से एक गिना जाना चाहिए और इस बार जिस तरह से चुनाव लड़ा लड़ा जा रहा है वो भी असाधारण है और अब के पहले ऐसा कभी देखा भी नहीं गया है। आज की चर्चा इसी विषय पर होगी कि सड़सठ सीटों पर क्या हो चुका है और बची हुई तेरह सीटें जो मोदी और योगी के गढ़ की हैं, यानी बनारस रीजन और गोरखपुर रीजन, वहां की जनता ने क्या तय किया है। जो छह में हुआ वही होगा या फिर ये इलाका कुछ और करने वाला है। आज चर्चा इसी विषय पर। बहनों भाइयों, बहुत स्वागत और अभिनंदन आप सभी का डिबेट में। और मैं हम लोग अब चुनाव के आखिरी दौर में चल रहे हैं। ये चक्रव्यूह का अंतिम द्वार है। अंतिम द्वार से तात्पर्य ये सातवां फेज का चुनाव, पहली तारीख को इसका मतदान होगा। अब दो बातें अहम हैं। 67 यानी सड़सठ सीट पर अब तक चुनाव हो चुका है और तेरह सीटें बाकी हैं। ये तेरह सीटें हैं वाराणसी रीजन की, जो मिर्जापुर से शुरू होती हैं और जाती है देवरिया कुशीनगर, यानी मध्य प्रदेश के बॉर्डर से लेकर बिहार बॉर्डर से लेकर नेपाल बॉर्डर तक ये चुनाव है। बहनों भाइयों, पिछले चुनाव में इस क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी की जबरदस्त तूती बोल रही थी, लेकिन यह भी नहीं भूलना चाहिए कि 2022 में जब UTTAR PRADEsh की विधानसभा के चुनाव हुए, इस क्षेत्र में BJP को बहुत करारी चुनौती का सामना करना पड़ा। शायद यही समझते हुए ओम प्रकाश राजभर और संजय निषाद को इंटैक्ट करने में कामयाब रही भारतीय जनता पार्टी। बहनों भाइयों, लेकिन 2019 2022 के बाद मैंने जैसा पहले भी कहा कि इस बार UTTAR PRADESH का चुनाव बहुत ही असामान्य, बहुत ही असाधारण परिस्थितियों में और बहुत ही असामान्य परिस्थितियों में लड़ा जा रहा है। और दोनों पक्ष ये क्लेम कर रहे हैं कि हम चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। BJP भी ये बात कह चुकी है, Samajwadi Party भी ये बात कह चुकी है। तो आपके मन में प्रश्न होगा तो फिर लड़ कौन रहा है? दोनों का कहना है कि जनता चुनाव लड़ रही है। और इस बात में बहनों भाइयों सच्चाई है। इस बार का चुनाव मैं क्यों कह रहा हूं असाधारण है? जनता लड़ रही है, जातियां लड़ रही हैं, मुद्दे लड़ रहे हैं, विचार लड़ रहे हैं, प्रत्याशी लड़ रहे हैं। नेताओं का नंबर सबसे बाद में है। बहनों भाइयों, दूसरी महत्वपूर्ण बात है, इस बार का चुनाव कोर इश्यूज पे लड़ा जा रहा है। अब कोई ये नहीं कह सकता कि सांप्रदायिकता की आड़ में चुनाव हुए, धार्मिक आधार पर चुनाव हुए, ध्रुवीकरण के आधार पर चुनाव हुए, पाकिस्तान के आधार पर चुनाव हुए, तालिबान मुसलमान के नाम पर वोट हुए। जी नहीं, मीडिया में चाहे जो बातें हो रही हों, लेकिन ग्राउंड पर चुनाव मुद्दों पर लड़ा जा रहा है। एक तरफ अचीवमेंट्स हैं और प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा, दूसरी तरफ विपक्ष के वायदे और BJP को सत्ता से हटाना। और जो जातिगत इक्वेशंस भारतीय जनता पार्टी ने प्रत्याशियों के चयन के मामले में तय किए हैं, उससे कमतर अपोजिशन ने नहीं किए, कई जगह तो उससे बेटर भी किए। BJP के प्रत्याशियों को एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर का उन प्रत्याशियों को सामना करना पड़ रहा है जो दो बार तीन बार के चुने जा चुके हैं, लेकिन विपक्ष के पास इस तरह का कोई बैगेज नहीं है। और विपक्ष बहुत कंसोलिडेट होकर फोकस करके इस बार का चुनाव लड़ रहा है। BJP की तरफ से तीन स्टार प्रचारक हैं, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, गृह मंत्री, स्टार प्रचारक जिनकी सभाओं में भीड़ आ रही है और जिनको ह्यूज रिस्पांस भी मिल रहा है जनता का। अपोजिशन की तरफ से MAyawati की रैलियों का कोई रिस्पांस नहीं है, सारा का सारा रिस्पांस Akhilesh Yadav की रैलियों में मिल रहा है। और विशेष तौर पर चौथे चरण के बाद Akhilesh Yadav का रिस्पांस लेवल जनता के बीच काफी ज्यादा बढ़ गया है। राहुल गांधी ने भी कुछ रैलियां की, उनको भी बहुत रिस्पांस मिला है, लेकिन उनकी रैलियां बहुत कम है। अब वो अंतिम दिन है, उनतीस तारीख को ये सब लोग इकट्ठे होंगे बनारस में, वहां रैली करके एक संदेश देने की कोशिश करेंगे। तो बहनों भाइयों, जब मैंने कहा कि कोर इश्यूज चल रहे हैं, संविधान आरक्षण चल रहा है, जातिवाद चल रहा है, जनता के बीच के मुद्दे चल रहे हैं, तो इस बार का जो मैंडेट होगा वो मैंडेट बिल्कुल स्पष्ट होगा, बहुत ही साफ होगा, पारदर्शी होगा। और मैं हमेशा कहता हूं, इस प्रदेश के जनता के सोचने के तरीके और इस प्रदेश की जनता की बुद्धिमत्ता, उनके राजनीतिक चातुर्य को बड़े से बड़ा पॉलिटिकल पंडित, बड़े से बड़ा नेता और बड़े से बड़ा विश्लेषक भी समझ नहीं सकता। जिस प्रदेश में हर चौराहे पर दस नेता मिलते हों और हर गली में दो लीडर हों, उस प्रदेश वो कितना पॉलिटिकल प्रदेश होगा, इसकी समझ मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। लाखों लोग जो इस वक्त अभी देख रहे हैं वो भी इस बात को बहुत बेहतर से समझेंगे।
तो बहनों भाइयों, बनारस में क्या होगा सबको पता है, गोरखपुर में क्या माहौल है सबको पता है, लेकिन कहां कहां की सीटें फंसी हैं और कौन सी जातियां किस पार्टी की तरफ चढ़ रही हैं या किस प्रत्याशी की तरफ चढ़ रही हैं, अपने अपने फिक्स्ड वोट बैंक दोनों के पास है। और यह ऐसा फेज है जहां पर BJP का एसिड टेस्ट अकेले नहीं है, अनुप्रिया पटेल का भी एसिड टेस्ट है। BJP का अकेले का टेस्ट नहीं है, ओम प्रकाश राजभर का भी टेस्ट है। और छठवें चरण में निषाद पार्टी का एसिड टेस्ट हो चुका है। और इस दौर में Samajwadi Party प्रोमिनेंट भूमिका में है, Congress उनकी अपेक्षाकृत बहुत कम सीटों पर चुनाव इस क्षेत्र में लड़ रही है। तो अब आपके मन में प्रश्न होना होए जो सब लोग जानना चाहते हैं कि UTTAR Pradesh ने क्या मैंडेट दिया, UTTAR Pradesh का क्या जनादेश है, सड़सठ सीटों पर क्या हो चुका है और ये तेरह सीटों पर क्या होने वाला है। आज चर्चा इसी विषय पर। अब हम अपनी डिबेट्स में एक्सपर्ट्स को ज़्यादा बुलाएंगे, थोड़ा पॉलिटिकल लोगों को कम करेंगे, तो क्योंकि अब एक्सपर्ट्स की बारी है, चुनाव में हो गया सब खूब बोल लिए, अब कुछ एक्सपर्ट्स को हम ज़्यादा अपने पैनल में रखना शुरू कर रहे हैं आज से, और उनकी ओपिनियन से और उनसे के जरिए हम समझेंगे कि क्या हो चुका है और इन तेरह पे क्या होगा। कुछ बयान, फिर आज की डिबेट।
जो काशी के मन में है वही पूरे देश के मन में है। जो काशी सोचती है आज देश वही सोच रहा है। और काशी की सोच है कि फिर एक बार मोदी सरकार और अब की बार 400 पार।
इस बार जनता उनकी कहानी सुनना नहीं चाहती, उनके घिसे पिटे डायलॉग नहीं चल रहे हैं। ये बुरी तरह इस बार हारने जा रहे हैं। क्योटो क्योटो नहीं बना, क्योटो के आसपास विकास नहीं पहुंचा। जो क्योटो को विकास नहीं कर पाए वो पूर्वांचल का विकास क्या करेंगे।